नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 12 दिसंबर की शिफ्ट फोर का पेपर। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। देखो यहाँ पर वर्ष 2001 में उत्पादित पी आर यू प्रकार की कारों की कुल संख्या क्या होगी। दिया गया था कंपनी द्वारा दो वर्षों में उत्पादित छह अलग अलग प्रकार की कारों का परसेंटेज। तो देखो 2001 ये था, इसमें टोटल ये था, यानी कि चवालीस एक दो तीन चार बटे कर देंगे सौ, ये टोटल आ गया। फिर यहाँ से देखेंगे ये कितना हो रहा था, चालीस परसेंट हो रहा था। फिर हम लेंगे किसको, आर को लेंगे, यानी कि आर ये कलर हो गया, यानी कि यहाँ से ये वैल्यू हमें देखनी पड़ेगी। तो यहाँ से जाएंगे साठ से यहाँ पचहत्तर तक, यानी कि पंद्रह परसेंट यहाँ हो गया, इधर हो जाएगा तुम्हारा पाँच परसेंट, यानी कि टोटल करेंगे चालीस दस पचास और दस साठ परसेंट, यानी कि साठ की वैल्यू निकालनी थी। छः चौक चौबीस हासिल लगा दो, छः चौक चौबीस और दो छब्बीस हो गया, दो सौ चौंसठ किस में लिखा है, आंसर हो गया। अगला सवाल करते हैं। दिए गए वर्षों के दौरान संगठन में शामिल होने वाले व्यापार विश्लेषकों की कुल संख्या और संगठन में शामिल होने वाले बिक्री प्रतिनिधियों की कुल संख्या के बीच अंतर क्या होगा। तो देखो व्यापार विश्लेषक इसमें हो रहे हैं आठ तीन ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और सात बीस की जीरो हासिल लगा दो हो गया, आठ दो दस, दस छः सोलह, सोलह और सात तेईस हो गया, तेईस और दस तैंतीस हो गया। अब यहाँ से देखो बिक्री प्रतिनिधि यानी कि बिक्री बारे में देखते हैं, यानी कि छः यानी कि छः आठ छः चौदह, चौदह और छः बाईस हो गया, चौदह छः बीस हो गया, हासिल लगा दो हो गया, यानी कि पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह और तीन कितना हो गया चौदह, चौदह और पाँच कितना हो गया उन्नीस हो गया, यानी कि इनका डिफरेंस करेंगे तो जीरो हो गया, तेरह से नौ गया चार बचा, दो से एक गया एक बचा, आंसर आ गया। अब यहाँ से देखो सभी के यूनिट डिजिट अलग अलग थे, यानी कि यहाँ से इसका यूनिट डिजिट निकालते जीरो आता है, इसका यूनिट डिजिट निकालते जीरो आता है, जीरो से जीरो घटाते तो यूनिट डिजिट हमको जीरो मिलता है। अगला सवाल करते हैं। एक ऐसा शंकुआकार पात्र है जिसकी आंतरिक त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 27 सेंटीमीटर है, पानी से भरा है। यदि पानी को 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक बेलनाकार पात्र में उड़ेला जाए तो उस पात्र की पानी किस ऊंचाई तक होगी। दोनों के वॉल्यूम बराबर होंगी, जहां तक क्यूब जो उसमें बेलन में पानी भरा होगा वो वहां तक का वॉल्यूम बराबर होगा। एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर का मतलब हो गया बीस की पावर टू सत्ताईस इंटू एच हो जाएगा, इतना पानी भरा हुआ। तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, तीन नेम सत्ताईस हो गया। यहाँ से करेंगे तो बीस गुणे बीस गुणे नौ बटे पंद्रह गुणे पंद्रह हो गया। यहाँ से करेंगे तो पाँच चौकू बीस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौकू बीस, पाँच तीन पंद्रह हो गया, तीन तरका नौ से नौ कट गया, चार चौकू सोलह आ गई पानी की हाइट। अगला सवाल, दो समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल इतने हैं, उनकी संगत ऊंचाइयों का अनुपात क्या होगा। तो देखो S one upon S two area के साथ इनका क्या रेशियो होता है, होल स्क्वायर हो जाता है। तो क्षेत्रफल दिए गए थे हमको क्या, X square upon Y square.
और side one upon side two का होल स्क्वायर। दोनों तरफ रूट लेंगे तो S one upon S two बराबर एक्स अपॉन वाई आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, x बराबर दो सौ बाईस, वाई बराबर इतना, z बराबर इतना, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। देखो जब इतने बड़े बड़े नंबर दिए जाए तो इसके लिए एक फार्मूला होता है क्या, one upon two x plus का वाई प्लस का जेड ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस का वाई माइनस जेड का होल स्क्वायर प्लस का जेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर होता है। तो यहाँ से आंसर आ जाता है, इसके पूरा बराबर होता है, ठीक है। लेकिन ऐसे नहीं करना होता, जब इन संख्याओं का डिफरेंस बराबर हो, यानी एक्स वाई और जेड एपी में हो, एपी का मतलब डिफरेंस इनका बराबर हो, तो देखो डिफरेंस एक एक का हो रहा, तो इसके लिए फार्मूला होता है nine into M into D square, समझ गए। यानी कि एम होता है मिड वाली संख्या, तो मिड में कौन सा है 223 है, यानी कि नौ गुणे दो सौ तेईस, और डी क्या होता है डिफरेंस होता है, यानी कि डी डिफरेंस कितना एक एक का स्क्वायर हो गया, तो नौ तीन सत्ताईस हो गया, नौ तीन अठारह दो बीस हो गया, नौ दूनी अठारह दो बीस आंसर आ गया। अगला सवाल, यहाँ से देखो ये भी सिंपल सवाल है, हमें x निकालना था, यानी कि यहाँ से लिख सकते हैं जेड टी का whole square Z Y into हो जाएगा जेड एक्स, ये फार्मूला होता है, ये प्रॉपर्टी होती है यहाँ से। तो देखो आगे यहाँ पर सबकी वैल्यू रखते हैं तो जेड टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ चवालीस, जेड वाई की वैल्यू हो जाएगी आठ इंटू हो गया जेड एक्स। तो यहाँ से करेंगे तो ये हो जाएगा अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, यानी कि जेड एक्स की वैल्यू कितनी आ गई अठारह आ गई। अठारह से आठ घटाएंगे तो आंसर क्या आ जाएगा दस सेंटीमीटर। अगला सवाल करते हैं, साइन ए बराबर इतना हो गया तो साइन स्क्वायर ए बराबर क्या होगा बताओ, इतना सरल सवाल। अगला सवाल, एक पुलिसकर्मी ने अपने सामने 40 मीटर की दूरी पर एक चोर देखा, दोनों ने एक दूसरे को देखते हुए एक ही मार्ग पर एक ही दिशा में दौड़ना शुरू किया। चोर 10 मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ रहा था और पुलिसकर्मी 12 मीटर प्रति सेकंड की चाल से उसका पीछा कर रहा था, तो चोर पकड़ने के लिए पुलिसकर्मी को कितनी दूरी तय करनी होगी। दोनों की स्पीड देख लो पहले, 10 और 12 हो गई, यानी कि इनके डिस्टेंस का रेशियो 10 और 12 हो जाएगा। अगर इनका डिफरेंस देखें तो दो बराबर कितना दिया था 40 दिया गया था। किसका निकालना था पुलिसकर्मी ने, पुलिसकर्मी ने 12 डिस्टेंस कवर की, कै गुना हो रहा था 6 गुना हो रहा था, इसका भी 6 गुना करते हैं 240 आंसर। अगला सवाल, Cos theta plus cos square theta बराबर वन है तो इसकी वैल्यू निकालनी थी, यानी कि यहाँ से लिख सकते हैं कॉस थीटा बराबर वन माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, यानी कि इसको लिख सकते थे साइन स्क्वायर का थीटा, यानी कि इसकी पावर अगर फोर करते साइन की पावर फोर थीटा, तो यहाँ से लिख सकते थे कॉस स्क्वायर थीटा, इसमें वैल्यू पुट करते तो टू कॉस स्क्वायर थीटा आ जाता। समझ गए होगे बात को। तो यहाँ से रूट करेंगे तो कॉस थीटा तो बाहर आ जाएगा, अंदर क्या रह जाएगा टू रह जाएगा। अगला सवाल।
उत्पादन विभाग में कार्यरत महिलाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखो यहाँ से टोटल कर्मचारी इक्यावन सौ थे, इक्यावन सौ बटे करेंगे कितना आ जाएगा हंड्रेड टोटल आ गई, यानी कि उत्पादन में टोटल आदमी कितने होंगे, इतने होंगे, यानी कि जीरो दो एकम दो, दो पंजे दस हो गया। अब यहाँ से देखो दो हज़ार पचास टोटल पुरुष का परसेंटेज दिया गया था, यानी हंड्रेड की वैल्यू टू जीरो फाइव जीरो हो गई, यानी कि यहाँ से इसमें उत्पादन वाले में पुरुष निकालते हैं, जीरो से जीरो, पाँच चौकू बीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस हो गया, यहाँ से करेंगे दो दूनी चार, दो चौकू आठ हो गया, चौबीस एकम चौबीस हासिल लगा दो, चौबीस चौकू छियानवे और दो अट्ठानवे, यानी कि नौ सौ चौरासी तो पुरुष हो गए उत्पादन में, यानी कि यहाँ से टोटल तो एक हज़ार बीस थे, नौ सौ चौरासी से अगर घटा देंगे तो दस से चार गया छः, यानी कि आंसर आ गया छत्तीस। अगला सवाल, दी गई आकृति में पीए और पीबी केंद्र ओ वाले वृत्त पर इस प्रकार स्पर्श रेखाएं हैं कि ए पी बी चौवन है, ए पी बी यानी कि ये चौवन डिग्री हो गया, ओ बी ए, ओ बी ए ये हमेशा चौवन का आधा होगा, ये हो गया सत्ताईस डिग्री। ठीक है, कैसे होगा यहाँ पर देखो ये नाइन्टी होगा, ये नाइन्टी होगा, बिल्कुल नाइन्टी होगा, यानी कि ये थीटा होगा तो ये थीटा होगा, बिल्कुल होगा। ये वाला कितना होगा, ये वाला वन एट्टी माइनस का फिफ्टी फोर होगा, और यहाँ से वन एट्टी माइनस फिफ्टी फोर आया, यानी कि ये दोनों यानी कि थीटा प्लस का थीटा प्लस का वन एट्टी माइनस फिफ्टी फोर बराबर त्रिभुज बन रहा है, यानी कि यहाँ से एक सौ अस्सी हो जाएगा। ये कैंसिल आउट हो गया तो टू थीटा बराबर फिफ्टी फोर आ गया, यानी कि थीटा बराबर सत्ताईस आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, यदि सभी गांवों की कुल जनसंख्या इतनी है तो ई और डी जनसंख्या के बीच अंतर क्या होगा। तो देखो ई ये लिखा हुआ है और डी कहाँ पर ये है, यानी कि डिफरेंस एक परसेंट, यानी कि आंसर आ गया पाँच सौ। अगला सवाल करते हैं, क्योंकि यहाँ पर सौ हो गया, गुणा करना पड़ेगा एक का। कोई धनराशि साधारण ब्याज पर सात वर्ष में दोगुनी हो जाती है, कितने समय में यह राशि पांच गुनी हो जाएगी। एक वर्ष सॉरी एक पर दो गुनी, यानी कि एक का ब्याज मिला सात वर्ष में, पांच गुनी होनी है, यानी कि ब्याज कितना चार का मिलेगा, कै गुना हो रहा था यहाँ से चार गुना, तो समय भी चार गुना, यानी कि अट्ठाईस वर्ष। अगला सवाल, एक्स वाई के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है, व्युत्क्रमानुपाती नहीं अनुक्रमानुपाती, एक्स वाई के वर्ग के अनुक्रमानुपाती यानी एक्स बराबर के वाई स्क्वायर हो गया। एक्स रखेंगे बारह, के रखेंगे निकाल लेते हैं, वाई की वैल्यू दो दूनी चार हो गई, यानी के बराबर कितना आ गया तीन आ गया। अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं, एक्स का मान ज्ञात कीजिए जब वाई बराबर तीन हो, तो एक्स का मान जब वाई बराबर कितना हो तीन हो, तीन तरका नौ, नौ तीन सत्ताईस, आंसर आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, एक बेईमान डीलर वस्तुओं को क्रय मूल्य पर सात परसेंट की हानि पर बेचता है, लेकिन अठारह परसेंट कम वजन का उपयोग करता है, उसके लाभ का परसेंटेज बताइए। देखो सात परसेंट हानि पर बेच रहा है तो तिरानवे में दे रहा है। लेकिन वो क्या कह रहा था, पूरे हंड्रेड परसेंट के रुपए ले रहा था, लेकिन चीज़ कितनी दे रहा था अपने पास से, बयासी दे रहा था। यानी कि नीचे पूरा कॉस्ट प्राइस हो गया, ऊपर जो सेलिंग प्राइस हो रहा है वो आ रहा है, यानी कि ये कैंसिल आउट यहाँ से फायदा कितना ले रहा है, ग्यारह का, किससे, एट्टी टू से गुणा कर देंगे सौ का, यानी कि दो चौकू आठ, दो एकम दो गया, दो पंजे दस हो गया, यानी कि पाँच सौ पचास बटे इकतालीस हो गया। ये तो एक बार जाएगा भाग यहाँ पर, पाँच से एक गया चार, पाँच से चार गया एक, अपॉन करेंगे जीरो, यानी कि ये तो दो ऑप्शन चले गए। अब देखो तीन बार जाएगा, ये दो बार, सबसे पहले बड़े से चेक करते हैं तो चार तिया बारह, यानी कि तीन बार चला जाएगा, आंसर आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, साठ, एक सौ अड़तालीस और तीन सौ बयासी का एच सी एफ क्या होगा। सबसे बड़ी संख्या इसमें से देखो चौबीस हो रही है, चौबीस यहाँ से काटेंगे साठ कटेगा नहीं कटेगा, फिर छः जैसे ये तो कट जाएगा, ये आठ चार बारह एक तेरह, ये नहीं कटेगा छः से, यानी कि ये भी कैंसिल। चार से देखो ये कट जाएगा, चार दूनी आठ, बचा कितना एक, नहीं कटेगा ये भी नहीं, यानी आंसर क्या हो गया, तो हो गया। अगला सवाल देखो यहाँ पर ये दिया गया था और हमसे इसकी वैल्यू पूछी थी। सिंपल सा, या तो डायरेक्ट फार्मूला लगा दो x plus y plus z का होल स्क्वायर, या तो क्या करो जेड कर दो जीरो, तो ये जीरो हो गया। हमसे x प्लस वाई की वैल्यू हमको पता है zero, x square plus y square की वैल्यू हो गई चालीस, हमसे पूछा गया था एक्स वाई, यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर प्लस का टू एक्स वाई बराबर हो गया जीरो, इसकी वैल्यू हमें चालीस पता थी, प्लस का टू एक्स वाई बराबर हो गया जीरो, यानी एक्स वाई बराबर कितना आ गया माइनस का ट्वेंटी। अगला सवाल करते हैं, राघव एक शॉपिंग मॉल में कपड़े खरीदने गया था, उसके पास दो कूपन थे, लेकिन एक दिन में केवल एक ही इस्तेमाल किया जा सकता था। पहले कूपन का उपयोग करके कुल राशि का तीस परसेंट की कुल छूट प्राप्त की जा सकती है। दूसरे कूपन का उपयोग करते हुए यदि वह कम से कम तीन शर्ट खरीदता है तो उसे सबसे महंगी शर्ट की कीमत पर अस्सी परसेंट की छूट मिलती है। यदि तीन शर्ट की कीमत इतनी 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 है तो राघव को न्यूनतम कीमत पर तीन शर्टें किस कीमत पर मिलेगी। तो यहाँ से देखो सिंपल सवाल है, अगर हम पहले वाले कूपन से खरीदते तो सभी शर्टों पर यानी कि बारह सौ पचास पर भी तीस परसेंट की छूट मिलती, पंद्रह सौ चालीस पर भी तीस परसेंट की छूट मिलती, तेरह सौ पचहत्तर पे भी तीस परसेंट की छूट मिलती, यानी कि कुल मिलाकर इसका कहने का मतलब था इस पर तीस परसेंट की छूट मिलती, यानी कि सत्तर परसेंट में चीज़ें वो खरीदता। समझ गए बात को। अब दूसरे कूपन में अस्सी परसेंट मिलता, वो भी किस पर, हाईएस्ट प्राइस पर, यानी कि केवल पंद्रह सौ चालीस पर। तो एक चीज समझो, इस पर केवल मिल रहा अस्सी परसेंट, बाकी वहां तो तीनों पे तीस तीस परसेंट मिल रहा, तो ऑफकोर्स ही बात है इसी पे वो खरीदेगा न्यूनतम कीमत पर। तो इनको सबको जोड़ लेते हैं, यानी कि पाँच हो गया, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और पाँच कितना हो गया सोलह हो गया, हासिल लगा एक हो गया, तीन पाँच तीन आठ तीन ग्यारह एक, हासिल लगा एक हो गया, दो एक तीन एक चार हो गया। फिर यहाँ से कर देंगे सत्तर परसेंट।
यानी कि जीरो हो गया, सात अन्य पैंतीस, हासिल लगा तीन, सात छक्का बयालीस और तीन पैंतालीस, सात एकम सात चार ग्यारह हो गया, हासिल लगा एक, सात चौक अट्ठाईस, एक उनतीस हो गया, बटे कर देंगे सौ, आंसर आ गया। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। आरिफ, अरुण और अब्राहिम, देखो कौन कौन है, आरिफ है, अरुण जी हैं और अब्राहम है। बारह, बीस और चौबीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। वे सब एक साथ कार्य शुरू करते हैं। कार्य पूरा होने से एक दिन पहले आरिफ, तीन दिन पहले अरुण और चार दिन पहले अब्राहम कार्य छोड़ देता है, तो कार्य कितने दिनों में समाप्त होता है? तो देखो सिंपल सी बात यह है कि इनका पहले तो इफिशियंसी निकालें, तो यहाँ से 120 हो गया इनका एलसीएम, तो ये 10 हो गया, ये 6 हो गया, ये 5 हो गया। ठीक है, अब कार्य पूरा खत्म हुआ होगा तो एक दिन पहले आरिफ गया, तो आरिफ ने एक दिन पहले गया, इनका एक दिन का काम और बढ़ा दो। ये तीन दिन पहले अरुण गया, अरुण का तीन दिन का काम और बढ़ा दो, अठारह हो गया। चार दिन पहले कौन गया? अब्राहम, अब्राहम का चार दिन का काम बढ़ा दो, यानी कि बीस। टोटल काम अब हो गया आठ दो एक तीन एक चार दो छः हो गया, यानी कि एक हो गया। अब तीनों ने काम किया होगा, बस सोलह दस छः सोलह हो गया, सोलह पाँच कितना हो गया, इक्कीस हो गया, इक्कीस अट्ठे एक सौ अड़सठ, यानी कि आठ दिन काम हुआ है। अगला सवाल, एक आदमी और उसके परिवार के निर्वाह व्यय उसके वेतन का साठ परसेंट है, वह अपने वेतन से तीस परसेंट और साठ परसेंट की दो वृद्धि प्राप्त करता है। यदि उसकी बचत उसकी प्रारंभिक बचत के ढाई सौ परसेंट से बढ़ जाती है तो नया निर्वाह व्यय बढ़े हुए वेतन का कितना परसेंट है? तो देखो सिंपल सी बात है, पहले वेतन सौ था तो उसका पहले तो वेतन, ठीक है, इनकम उसकी सौ थी तो उसका एक्सपेंडिचर कितना था, साठ परसेंट था, तो उसकी सेविंग कितनी थी, चालीस हो गई। अब कह रहा था वेतन में तीस परसेंट और साठ परसेंट, यानी कि सौ से तीस परसेंट बढ़ेगा तो एक सौ तीस हो गया, इस पर साठ परसेंट और बढ़ गया, यानी कि एक सौ साठ और कर दो, यानी कि जीरो से जीरो चला गया। फिर करेंगे यहाँ से सोलह तीन अड़तालीस का आठ हासिल लगा चार, सोलह कम सोलह चार बीस हो गया, यानी कि दो सौ आठ हो गया वेतन। उसकी बचत उसकी प्रारंभिक बचत से ढाई सौ परसेंट बढ़ गई, यानी कि साढ़े तीन सौ परसेंट इसका निकालना पड़ेगा। जीरो से जीरो चला गया, चार पंजे बीस हो गया, हासिल लगा दो, चार तीन बारह दो चौदह हो गया। तो यहाँ से देखो उसका खर्च कितना आया, आठ, यानी कि दस से चार गया छः हो गया, यानी कि अड़सठ खर्च हो गया। तो कह रहा था कि बढ़े हुए वेतन का कितना परसेंट है नया, तो यानी कि बढ़े हुए वेतन दो सौ आठ का कितना परसेंट है, अड़सठ, यही तो पूछा था। यानी कि दो एकम दो जीरो दो चौकू आठ हो गया, दो तीन छः दो चौकू आठ हो गया, यानी कि सत्रह हो गया, दो पंजे दस, दो दूनी चार हो गया। यानी कि यहाँ से करेंगे x बराबर सत्रह सौ बटे बावन, यानी कि यहाँ से लगभग सत्रह तीन इक्यावन, तीन तिरका नौ, यानी कि तीन तिरका नौ, बचा कितना है एक, यानी कि तीन तिरका नौ, तो तीन के आसपास आंसर आ गया। नहीं अगर ऐसे आ रहा है तो तिरपन का डायरेक्ट भाग कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। यहाँ से जाएगा तीन बार, क्योंकि तीन पंजे पंद्रह हो रहा है, ये वाले तो ऑप्शन चले गए।
ठीक है। तो तीन बार करेंगे, तीन तिरका नौ हो गया, तीन पंजे हो गया पंद्रह, यानी दस से नौ गया एक बचा, यहाँ बचा छः से पाँच गया एक, फिर उतार लिया जीरो। फिर यहाँ से देखो कई बार जाएगा, दो बार जाएगा, तीन बार, दो ही बार जाएगा, पाँच दूनी दस, यानी तीन बार करते तो पंद्रह ज़्यादा हो जाता, आंसर लगा दो। अगला सवाल, सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस सात बराबर जीरो है, तो मूल अल्फा और बीटा है, तो वह समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल alpha square plus beta square होता है। देखो मूल अगर समीकरण निकालना तो एक्स स्क्वायर माइनस का मूलों का योगफल, मूलों का योगफल इंटू होता है क्या, एक्स प्लस का होता है मूलों का गुणनफल, ठीक है, बराबर हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से मूलों का योगफल क्या होगा, अल्फा स्क्वायर प्लस का बीटा स्क्वायर होगा, क्योंकि इसके लिए मूल क्या है ये है, और मूलों का गुणनफल अल्फा स्क्वायर प्लस का बीटा स्क्वायर होगा। तो यहाँ से जब पहले तो अल्फा बीटा थे इस समीकरण के, तो यहाँ से अगर अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे तो माइनस का बी अपॉन ए आएगा, अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे तो सी अपॉन ए आ जाएगा। अब बी क्या होता है, देखो स्क्वायर का कॉफिशिएंट ए होता है, ये बी होता है, ये सी होता है। तो देखो बी के लिखेंगे यहाँ से माइनस का तेरह, ए की वैल्यू कितनी है छः है, सी लिखेंगे तो सात बटे छः हो गया। यानी कि यहाँ से देखो हमें चाहिए alpha square plus beta square, तो इसका होल स्क्वायर करना पड़ेगा, अल्फा स्क्वायर प्लस का बीटा स्क्वायर प्लस का टू अल्फा बीटा, तेरह तेरियम एक सौ उनहत्तर बटे हो गया छह चरण छत्तीस। कोई समस्या कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए थी। इसकी अल्फा प्लस बीटा यानी अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू सात बटे छः थी, यानी सात बटे छः कर देंगे। इसको यहाँ पर छः ही रहने दो, ऊपर यहाँ पर छः का गुणा और कर लो, क्योंकि इधर जाएंगे तो माइनस करेंगे, यानी कि माइनस का करेंगे छः दूनी बारह, बारह सत्ते चौरासी बटे छत्तीस हो जाएगा, क्योंकि नीचे ऊपर नीचे दोनों जगह किया था। तो नौ से चार गया पाँच हो गया, फिर यहाँ से घटाएंगे तो सोलह से आठ गया आठ बचा, यानी कि बटे हो गया छत्तीस। समझ में आ गई। अल्फा इंटू बीटा यानी कि यहाँ से जब लिखेंगे मूलों का गुणनफल तो अल्फा स्क्वायर इंटू बीटा का स्क्वायर होगा। ये यहाँ पर शायद गलत लिख दिया था, ठीक है, मूलों का गुणनफल लिखना था तो ये होगा। तो यहाँ से देखो हमें सबकी वैल्यू पता लग गई, इसको यहाँ लिखते हैं एक्स स्क्वायर माइनस योगफल कितना आ गया पचासी बटे छत्तीस इंटू एक्स प्लस का गुणनफल कितना आ जाएगा, अल्फा प्लस बीटा इतना था तो सत्तू सत्तू उनचास बटे का छत्तीस बराबर हो गया जीरो। पूरे में छत्तीस का गुणा कर दो, यानी कि यहाँ से छत्तीस का एक्स स्क्वायर माइनस का पचासी एक्स प्लस का उनचास बराबर जीरो, आंसर आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं। सेक ए बराबर दिया गया था इतना, हमको इसकी वैल्यू बतानी थी, यानी कि यहाँ से अगर डायरेक्ट लिखते तो कॉस क्या होता है, कॉस होता है आधार बटे कर्ण होता है और उसका अपोजिट हो जाएगा, यानी कर्ण बटे आधार हो जाएगा, यानी कि ये ए हो गया, यानी कि ये तीन हो गया। जब टेन ए लिखेंगे तो तीन बटे चार, यहाँ से करेंगे वन प्लस का तीन तिरका नौ।
बटे चार चौकू सोलह, सोलह और नौ पच्चीस बटे सोलह हो जाएगा यहाँ से, माइनस का साइन ए कितना हो जाएगा तीन बटे पाँच, क्योंकि लंब बटे कर्ण होता है, से के दिया गया था, तो यहाँ से ये पच्चीस ये ऊपर जाएगा बारह हो जाएगा, तो यहाँ से करेंगे चार चौकू सोलह, ये ऊपर जाएगा चार तीन बारह बटे पच्चीस, माइनस का बारह बटे पच्चीस, आंसर आ गया जीरो। अगला सवाल, एक बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले ठोस धात्विक गोले को पिघलाकर एक शंकु का आकार दिया जाता है जिसके आधार का व्यास इतना, शंकु की ऊंचाई क्या होगी। तो देखो पाई बटे तीन कट गया होगा तो बचा कितना चार, आर स्क्वायर आर क्यू होगा ना, तो बारह गुणे का बारह गुणे का बारह हो गया, पाई से पाई तो तीन कट ही गया ना, ये तो दिमाग में कैलकुलेशन इतनी करनी ही पड़ेगी। तो छः गुणे छः हो गया, इंटू बचा क्या एच बचा, यानी कि छः दूनी बारह हो गया, छः दूनी बारह हो गया, तो यहाँ से करेंगे चार दूनी आठ दूनी सोलह हो गया, सोलह दूनी बत्तीस हो गया, सोलह एकम सोलह और तीन उन्नीस हो गया, आंसर आ गया। अगला सवाल करते हैं, यदि एक सात अंकीय संख्या ये दी गई थी ग्यारह से विभाज्य पी किसके बराबर होगा। तो देखो पाँच प्लस का पी हो गया, फिर नौ पाँच चौदह हो गया, चौदह और सात कितना हो गया इक्कीस हो गया, यानी इक्कीस प्लस का पी हो गया, चार तीन सात हो गया, सात आठ सात पंद्रह हो गया, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस या तो जीरो आ जाए या तो इलेवन आ जाए। तो पी की वैल्यू क्या रख दे, अगर पाँच रखेंगे तो इक्कीस सौ पाँच छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस सौ पंद्रह का डिफरेंस ग्यारह आ जाएगा। ऑप्शन से भी पुट कर सकते थे, मैंने तो ऑप्शन से ही कर दिया। अगला सवाल करते हैं, एक परिवार के छह सदस्यों की औसत आयु चालीस वर्ष, यदि इसमें एक अतिथि की आयु सम्मिलित कर ली जाए तो उसकी औसत आयु में साढ़े बारह परसेंट की वृद्धि होती है। अतिथि की आयु कितनी होगी। देखो अतिथि के आने से वृद्धि हो रही है, यानी कि वो चालीस से तो ज़्यादा लेके आया, और वृद्धि कितनी हो रही थी एवरेज में साढ़े बारह परसेंट, यानी कि चालीस से साढ़े बारह परसेंट मतलब एक बटे आठ की वृद्धि हो रही, यानी कि पाँच की वृद्धि हो रही। कितने लोगों में, पहले छः थे, एक और बढ़ गया यानी कि सात लोगों में, तो कितना सात पंजे पैंतीस का, यानी कि उसकी आयु कितनी होगी पचहत्तर वर्ष। अगला सवाल करते हैं, चलिए फिर बारह दिसंबर की शिफ्ट फोर आपकी कंप्लीट हो गई है, पढ़ते रहिए। अब केवल तेरह तारीख की शिफ्ट बची है, उनको भी फटाफट एक दिन में कंप्लीट कर लेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।